बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने राज्य की शिक्षा व्यवस्था को 30 साल पीछे ढकेल दिया है और यहाँ के छात्र युवाओं की लगभग दो पीढ़ी को बर्बाद कर दिया है। पिछले चार साल से बिहार सरकार ये वादा कर रही थी कि S T E T, C T E T, B T E T पास शिक्षक अभ्यर्थियों को मेरिट लिस्ट बनाकर शिक्षक के तौर पर नियुक्ति करेंगे और पांचवें साल में अचानक आप घोषणा करते हैं कि बीपीएससी से बहाली होगी। अब ये राज्य सरकार ने कैबिनेट से ये पास किया है कि बिहार में शिक्षक बनने के लिए जो प्रतियोगिता परीक्षा है उसमें बिहार का नागरिक होने की जो शर्त है, जरूरत है, वो अब नहीं रहेगी। कोई भी व्यक्ति शिक्षक बन सकता है। इसका स्वागत है, लेकिन बिहार के छात्र जहां भाषाई बाध्यता है, अब तमिलनाडु में, कर्नाटक में, केरल में, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में जाकर तो शिक्षक नहीं बन सकते, झारखंड में भी आप नहीं बन सकते हैं। सत्तर फीसदी डोमिसाइल नीति के तहत वहां बाध्यता है। तो बिहार की सरकार सत्तर फीसदी बिहार की नौकरी बिहार के लोगों को मिले, सत्तर से अस्सी फीसदी ऐसी व्यवस्था क्यों नहीं करती है? अब चार साल तक भरमाकर और भटकाकर बिहार वासियों, बिहार के छात्र युवाओं को बर्बाद करने का ठेका नीतीश कुमार ने ले लिया है। अब इनको प्रधानमंत्री बनना है तो राष्ट्रीय परिदृश्य दिखाई दे रहा है। बिहार के छात्र युवाओं के हित को इन्होंने ताक पर रख दिया है।